हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Examtime में। दोस्तों यहाँ पर mppsc mains 2019 का जीएस पेपर फर्स्ट हमारे पास आ चुका है। तो यहाँ पर हम इसे फुल एनालिसिस करेंगे, यहाँ पर समझने का प्रयास करेंगे कि जो पेपर का जो लेवल था वो डिफिकल्ट था, मॉडरेट था या फिर सिंपल था। अब दोस्तों मैं यहाँ पर आपको थोड़ी सी बेसिक इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा कि ये जो पेपर होता है ये, ये इतिहास और भूगोल से यहाँ पर संबंधित होता है। अब इसका जो पूर्णांक होता है वो टोटल 300 मार्क्स का ये होता है, पार्ट ए 150 का, पार्ट बी भी यहाँ पर 150 का। टोटल आपको यहाँ पर 3 घंटे ये आते हैं, इतने में आपको ये पेपर सोल्व करना होता है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर आप देख लेते हैं हम सेक्शन ए, यानी कि जो पार्ट ए है तो इसमें ये इतिहास से संबंधित है, पार्ट बी किससे संबंधित है, भूगोल से संबंधित है। अब दोस्तों यहाँ पर ये 15 से 20 शब्दों में आपको 3 मार्कर के आंसर देना होता है। 3 मार्कर आपको यहाँ पर टोटल कितने 15 प्रश्न यहाँ पर दिए जाते हैं। ठीक है दोस्तों, तो अब जो यहाँ पर 3 मार्कर है किस प्रकार के आए हैं और उनका क्या लेवल था ये हम यहाँ पर समझने का प्रयास करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो देखिए आपको यहाँ पर जो पहला प्रश्न दिख रहा है थर्मोडोरियन प्रतिक्रिया। ठीक है, तो ये क्वेश्चन अब बहुत लोगों को टफ पड़ा होगा क्योंकि इस प्रकार के क्वेश्चन अधिकतर यहाँ पर, अ, हमारे नज़रों से छूट जाते हैं। उसके बाद में बिल ऑफ राइट्स सोलह सौ उनब्बे और बाड़ाबंदी आंदोलन, ये इस प्रकार का यहाँ पर ये क्वेश्चन आया था, बाड़ाबंदी आंदोलन। उसके बाद में नेक्स्ट देखते हैं हम कि ऋग्वैदिक पंचजन। ठीक है, तो ये सबसे बन गया होगा। और ब-, वसुबंधु ये, ये भी थोड़ा सा सिंपल था। और मौर्य काल में तीर्थ, मौर्य काल में कौन कौन से तीर्थ स्थल थे ये यहाँ आपको बताना था। उसके बाद में अनवर ए सुहेली, दस्तक प्रथा और उलगुलान और शंकर शाह, इनके बारे में आपको यहाँ पर बताना था। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों भीमा नायक, जो कि हमारे एमपी से संबंधित क्वेश्चन है, और जेवीपी कमेटी के बारे में आपको 3 लाइन में आंसर यहाँ पर देना था। और सिवनी सत्याग्रह टूरिया। उसके बाद में यहाँ पर नेक्स्ट देखते हैं कि भूमरा का मंदिर और बाघ की गुफा, तो बाघ की गुफा को भी आपको यहाँ पर 3 लाइन में यहाँ पर आपको इसका आंसर करना था। ठीक है, तो ये जो 15 जो क्वेश्चन आए थे यहाँ पर ये 3 मार्कर के, तो ये आपको 15 ही यहाँ पर करना अनिवार्य है। इसमें आपको वैकल्पिक नहीं मिलेंगे, यानी कि आपको अन्य विकल्प यहीं नहीं मिलेंगे, ये 15 ही आते हैं और 15 ही आपको यहाँ पर करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप देखोगे 3 से जो 4 प्रश्न है वो एम पी जी के से संबंधित है, बाकी के अन्य जीके से संबंधित है यहाँ पर क्वेश्चन। ठीक है, तो यहाँ पर ये जो पंद्रह मा-, जो 15 क्वेश्चन है 3 मार्कर के, ये बहुत लोगों को यहाँ पर टफ पड़े होंगे। तो दोस्तों अब यहाँ पर देखते हैं कि इन्हें 10 प्रश्नों का आंसर देना है, 100 शब्दों में यहाँ पर लिखना है और ये 6 अंकों के हैं। ठीक है, 6 अंकों वाले प्रश्न पर हम आ जाते हैं। तो इनको आपको दोस्तों यहाँ पर एक पेज के अंदर आपको यहाँ पर इनका आंसर करना होता है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए पेपर का जो डिफिकल्टी लेवल है वो बढ़ता ही जा रहा है। यहाँ पर अभी जो पुराने पेपर के कंपेरिजन में आप देखोगे तो जो 2019 का जो पेपर है इसमें यहाँ पर थोड़ा सा टफ है, यानी कि आपको यहाँ पर डीपली पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, और mppsc का आपको पता होगा कि इसमें जो मेंस है तो मेंस में बहुत ही कम ऐसे चांसेस होते हैं कि क्वेश्चन जो होते हैं वो रिपीट होते हैं, बाकी यहाँ पर रिपीट नहीं होते हैं क्वेश्चन। ठीक है, अब यहाँ पर देखते हैं हम कि किस प्रकार के क्वेश्चन आए। यूरोप के पुनर्जागरण में मंगोल ने कैसे प्रभावित किया, संक्षेप में स्पष्ट कीजिए, ठीक है। तो आपको इसी प्रकार से यहाँ पर लिखना था इंट्रो, बॉडी और कंक्लूजन। तो इसी प्रकार से सारे क्वेश्चन का जो फॉर्मेट है वो यही है। बाकी यहाँ पर मंगोलों को कैसे यहाँ पर प्रभावित किया, ठीक है, तो ये इस प्रकार का यहाँ पर क्वेश्चन है, यानी आपको ये डीपली पढ़ना था। उसके बाद में नेक्स्ट है कि प्रथम विश्व युद्ध के लिए विलियम केसर के उत्तरदायित्व का मूल्यांकन कीजिए, ठीक है। तो देखिए अधिकतर जो प्रथम द्वितीय विश्व युद्ध में पढ़ा जाता है वो क्या पढ़ा जाता है, प्रथम द्वितीय विश्व युद्ध के कारण, परिणाम, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर जो भी जो राष्ट्र संघ बना था उसके बारे में पढ़ा जाता है, वर्साय की संधि, विलियम के सूत्र। तो इस प्रकार के यहाँ पर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो थोड़ा सा यहाँ पर इसे हम ये जो क्वेश्चन है इसे टफ कह सकते हैं। अब मगध के उत्कर्ष में बिंबिसार की क्या भूमिका है, इसका मूल्यांकन कीजिए। तो ये वाला भी थोड़ा सा सिंपल ही है। उसके बाद में नूरजहां ने अपने समय की राजनीति को किस प्रकार यहाँ पर प्रभावित किया, स्पष्ट कीजिए, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट है कि नेक्स्ट है कि भारतीय उद्योग व्यापार पर ब्रिटिश शासन के प्रभाव का आलोचनात्मक परीक्षण यहाँ पर आपको करना है, यानी कि आलोचनात्मक यानी आपको यहाँ पर सकारात्मक पक्ष बताना है, नकारात्मक भी यहाँ पर आपको बताना है। उसके बाद में ब्रिटिश शासन के विरुद्ध आदिवासियों की प्रतिक्रिया के कारणों को आदिवासी विद्रोह के प्रकाश में उद्घाटित कीजिए, इस प्रकार का ये क्वेश्चन आया था। नेक्स्ट है दोस्तों यहाँ पर कि ये हमने यहाँ पर देख लिया है, ये भारतीय पुनर्जागरण, भारतीय पुनर्जागरण ने ने प्राचीन भारतीय इतिहास की खोज में किस प्रकार सहयोग प्रदान किया, स्पष्ट कीजिए, ठीक है। भारतीय पुनर्जागरण से यहाँ पर एक क्वेश्चन ये आया था। उसके बाद में नेक्स्ट है कि स्वतंत्र प्राप्ति के पश्चात मध्य भारत राज्य की भौगोलिक स्थिति पर प्रकाश डालिए, ठीक है। वैसे ये जो क्वेश्चन है ये यहाँ पर जियोग्राफी में आना था, बाकी यहाँ पर स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात जो मध्य भारत क्या कि हमारा उसमें जो एक टॉपिक है वो है यहाँ पर कि स्वतंत्रता यानी कि भारत के स्वतंत्रता के बाद की स्थिति क्या है, ठीक है। इस प्रकार के ये क्वेश्चन यहाँ पर आया था। उसके बाद में ब्रिटानी शासन ने भारत में दरिद्रता को बढ़ावा दिया है या बढ़ाया है, इस कथन की तथ्यों के प्रकाश में समीक्षा कीजिए। अब यहाँ पर आपको समीक्षा करना है, यानी समीक्षा मूल्यांकन टाइप से इस प्रकार से यहाँ पर बहुत प्रश्न आ रहे हैं, यानी कि जो mppsc है अब जो अन्य स्टेट पीसीएस में जिस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं उसे यहाँ पर फॉलो करने की यहाँ पर कोशिश की जा रही है, ठीक है। तो यहाँ पर जो पेपर का डिफिकल्टी लेवल है, यानी कि हम इसे सिंपल तो नहीं कह सकते, मॉडरेट यहाँ पर इस पेपर को कह सकते हैं। बाकी हम और देखते हैं किस प्रकार के और क्वेश्चन आए थे कि यहाँ पर मालवा उत्सव पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखी है, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट है कि मध्य प्रदेश में स्थित उदयगिरी की गुफाओं की प्रमुख विशेषता का वर्णन कीजिए और अमरकंटक के धार्मिक एवं सांस्कृतिक महत्व का विवेचन कीजिए। तो दोस्तों आपको यहाँ पर एक बात समझनी होगी, जो मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश के पर्यटन से हर बार यहाँ पर क्वेश्चन आते हैं। मध्य प्रदेश का जो पर्यटन है उससे हर बार यहाँ पर क्वेश्चन आते हैं। तो ये आप देखोगे उदयगिरी की गुफाएँ और अमरकंटक, ये सब मध्य प्रदेश के पर्यटन से ही यहाँ पर संबंधित है। और ये हमने कल के वीडियो में भी आपको यहाँ पर बताया था कि मध्य प्रदेश का पर्यटन विश्व धरोहर स्थल यह आपको यहाँ पर तैयार करना है।
अब दोस्तों ये जो पेपर है, जो पार्ट ए है, तो ये पार्ट ए में एम पी जी के से कम आते हैं, इसमें सबका मॉडरेट रहता है, यानी कि सबका बराबर रह, वो रहता है, यानी कि एमपी से भी थोड़े प्रश्न आएंगे, फिर वर्ल्ड हिस्ट्री से भी थोड़े से प्रश्न आएंगे और फिर भारत की हिस्ट्री से भी थोड़े से प्रश्न आएंगे, इस प्रकार से यहाँ पर रहते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर देख लेते हैं, अब ये जो है प्रश्न क्रमांक तीसरा है, इसमें आपको यहाँ पर 300 शब्दों में आंसर देना होता है और प्रत्येक के लिए 15 अंक यहाँ पर निर्धारित रहते हैं। इसमें से आपको कोई भी तीन आपको यहाँ पर करना रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर तीन ही प्रश्न दिए हैं और आपको यहाँ पर विकल्प भी दिए हैं, यदि आपको ये प्रश्न नहीं आता तो आप ये वाला कर सकते हो। देखिए पुनर्जागरण की विशेषता की विवेचना कीजिए, ठीक है। द्वितीय विश्व युद्ध के राजनीतिक परिणामों के आपको यहाँ पर वर्णन कीजिए। तो ये हमने कल के वीडियो में भी आपको बताया था। और जो हड़प्पा की आर्थिक स्थिति है, तो दोस्तों आप कल का वीडियो हमारा देख सकते हो, हमने यहाँ पर यही बताया था सिंधु घाटी सभ्यता के प्रमुख स्थल और उनके नगर नियोजन वगैरह आपको ये पढ़ के जाना है। गुप्त काल में विज्ञान और तकनीक के विकास में आपको ये वर्णन करना है। आप गुप्त काल का जो गुप्त काल को स्वर्ण युग क्यों कहा जाता है उसमें भी आप ये वाला टॉपिक यहाँ पर पढ़ते हो तो ये क्वेश्चन भी आपसे बन गया होगा या फिर ऊपर वाला बन गया होगा। उसके बाद में यहाँ पर देखते हैं कि चंदेल शासक विद्याधर की उपलब्धियों का मूल्यांकन कीजिए। उसके बाद में भारत छोड़ो आंदोलन को प्रारंभ किए जाने के क्या कारण है, भारत छोड़ो आंदोलन का भी हमने कल के वीडियो में आपको बताया था, आप वो कल का वीडियो भी यहाँ पर देख देख सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो ये फिफ्टीन मार्कर हम यहाँ पर सरल कह सकते हैं, यानी कि जो पार्ट ए है इसमें थोड़ा सा यहाँ पर मॉडरेट इसे पेपर को कह सकते हैं हम, इसे सिंपल भी नहीं कह सकते हैं क्योंकि यहाँ पर जो क्वेश्चन है थोड़े से यूनिक आए हैं अभी इस बार में। अब दोस्तों यहाँ पर पार्ट ए की बात कर लेते हैं, जो कि यहाँ पर थोड़ा सा भूगोल से संबंधित रहता है, ठीक है, भूगोल से संबंधित रहता है। इसमें भी इसी प्रकार से विभाजित रहते हैं। जो प्रश्न क्रमांक जो वन होता है इसमें आपको पंद्रह थ्री मार्कर यहाँ पर करने होते हैं, ठीक है, पंद्रह से बीस शब्दों में आपको इनका आंसर देना होता है। अब दोस्तों ये जो पेपर होता है यह यहाँ आपको हमने कल के वीडियो में क्या बताया था, कल के वीडियो में बताया था कि आपको सबसे ज़्यादा इसमें वरीयता देना है, वो देना है एम पी जी के को, ठीक है। सेकंड नंबर पर आपको क्या रखना है, भारत भूगोल को, और थर्ड में आपको क्या रखना था, थर्ड में आपको रखना था विश्व भूगोल को। तो अब यहाँ पर हम आपको बताते हैं कि एम पी भूगोल और भारत भूगोल से कितने यहाँ पर प्रश्न आए हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आप पहला प्रश्न देखो कि भारत को कितने भू आकृतिक विभागों में बांटा गया है, नाम लिखिए, ठीक है। थ्री मार्कर में आपको तीन लाइन में इसका आंसर देना था। भारत में सर्वाधिक जनसंख्या आकार वाले तीन राज्यों के यहाँ पर नाम लिखिए। हमने आपको विशेष तौर पर बताया था कि जनसंख्या आपको अच्छे से पढ़ के जाना है। उसके बाद में भारत के तीन प्रमुख तांबा उत्पादक राज्यों के नाम लिखिए, चंबल नदी के उद्गम स्थल के नाम लिखिए। अब ये एम पी जी के से संबंधित क्वेश्चन था। उसके बाद में यहाँ पर भारत पेट्रोलियम उत्पादक तीन क्षेत्रों के यहाँ पर आपको नाम लिखना था। थ्री मार्कर में आपको ये तीन नाम आपको बताना है। थ्री मार्कर में आपको ज़्यादा से ज़्यादा तीन ही चीज़ें लिखना है, तीन आपने चीज़ें लिख दी। यहाँ पर तीन नाम पूछा है, तीन नाम आप बता दोगे, आपको थ्री में से थ्री मार्क्स यहाँ पर मिलेंगे। उसके बाद में मध्य प्रदेश में नहर सिंचाई विकास के प्रतिकूल कारक क्या है। उसके बाद में नेक्स्ट है कि क्षेत्रफल के दृष्टि से मध्य प्रदेश के तीन प्रमुख फसलों के नाम लिखिए। खाद्य प्रसंस्करण उद्योग क्या है, उदाहरण सहित दीजिए। अब दोस्तों आप कल का वीडियो हमारा देखिए, कल के वीडियो में हमने जोर देकर बोला था कि खाद्य प्रसंस्करण उद्योग आपको यहाँ पर तैयार करना है, क्योंकि दो हज़ार चौदह से लेकर 2018 तक के आप पेपर देखोगे तो वहाँ पर आपको खाद्य प्रसंस्करण से एक भी प्रश्न नहीं मिलेगा। बाकी कल के वीडियो में हमने बताया था कि खाद्य प्रसंस्करण आपको पढ़ के जाना है, इससे यहाँ पर क्वेश्चन आने की संभावना क्यों है। और ये हमने दोस्तों किस लिए कहा था, यानी कि हमने कोई इस प्रकार से नहीं बोला था कि हमारे मन में हर कुछ आ गया, हमने हर कुछ बता दिया, क्योंकि आप देखोगे जो 2020 का जो नया सिलेबस आया है उसमें प्रीलिम्स और मेंस दोनों में ये खाद्य प्रसंस्करण ऐड किया है। तो इस प्रकार से इस प्रश्न के आने की संभावना यहाँ पर बढ़ गई थी। और प्राकृतिक आपदा वाला तो ये तो आपसे बन ही गया होगा, प्राकृतिक आपदा क्या है उदाहरण दीजिए। उसके बाद में मृदा के बारे में भी हमने आपको बताया था, मृदा अपरदन को रोकने के मुख्य उपाय लिखिए। बाकी हमने यहाँ पर कल के जो वीडियो है उसमें आपको ये बताया था कि मृदा के विशेषताएं लिखिए, विशेषताएं वाला अच्छा से पढ़ के जाना, जैसे जैविक, रासायनिक और भौतिक विशेषताएं होती है मृदा की। और दोस्तों सतपुड़ा पर्वत की सबसे ऊंची चोटी का नाम लिखिए। अब दोस्तों सतपुड़ा, उसके बाद में नर्मदा घाटी, नर्मदा घाटी के बाद में यहाँ पर हमने क्या बताया था मध्य भारत के बारे में, ठीक है, और मालवा के पठार के बारे में। तो ये तीन चार चीज़ हमने ऐसी बताई थी कि ये मध्य प्रदेश में आपको पढ़ के जाना है। दोस्तों अभी तक आप देखोगे, अभी तक आपको यहाँ पर विश्व भूगोल का एक भी क्वेश्चन देखने को नहीं मिला है। मध्य प्रदेश में गन्ना उत्पादक प्रमुख जिलों का नाम लिखिए। मध्य प्रदेश में सबसे कम साक्षरता वाले दो जिलों के आपको नाम बताना था। उसके बाद में यहाँ पर पेयजल की कौन सी अशुद्धियाँ होती है, कपास के कपास की कृषि के लिए आवश्यक भौगोलिक दशाएं कौन सी होती है। तो ये आपको यहाँ पर पंद्रह क्वेश्चन आपको यहाँ पर ये बन गए होंगे, बहुत ही ये आसान थे। उसके बाद में नेक्स्ट देखते हैं हम यहाँ पर दोस्तों, इसमें भी दस प्रश्न आपको करना है, सौ शब्दों के होते हैं और छः अंक के यहाँ पर क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। तो इसमें से आपको कोई दस प्रश्न करना था। अब देखते हैं यहाँ पर काष्ठ स्थल कृत्या के विकास के लिए अनुकूल परि-, परिस्थितियाँ लिखिए, तो ये क्वेश्चन यहाँ पर आया था। अब उसके बाद में यहाँ पर नेक्स्ट की बात करते हैं हम दोस्तों, तो नेक्स्ट आप देखोगे यहाँ पर दक्षिण पश्चिम मानसून की सक्रियता के जूट मतलब कि जेट स्ट्रीम के बारे में आपको बताना है। उसके बाद में यहाँ पर भारत, भारत के मृदा अपरदन की समस्या को प्रभावित, प्रभावित क्षेत्रों का विवरण दीजिए। भारत में शुष्क कृषि, ठीक है, शुष्क कृषि के बारे में बताया था कल के वीडियो में, प्रमुख समस्या को लिखिए। मध्य प्रदेश के जनसंख्या के घनत्व के क्षेत्रीय प्रतिरूप का संक्षिप्त विवरण दीजिए। नेक्स्ट है कि मध्य प्रदेश में वर्षा के परिवर्तनशीलता पर टिप्पणी लिखिए, ये भी आप कल के वीडियो में देख सकते हो, ये हमने आपको बताया था। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं कि मध्य प्रदेश में सोयाबीन के प्रमुख उत्पादक क्षेत्रों का यहाँ पर संक्षिप्त में वर्णन दीजिए। अब दोस्तों नेक्स्ट है कि मध्य प्रदेश में मैंगनीज उत्पादक के क्षेत्रों का संक्षिप्त यहाँ पर विवरण दीजिए। मैंगनीज के बारे में यहाँ पर पूछा गया है। मध्य प्रदेश की भौतिक विभागों में विभक्त कीजिए तथा मालवा के पठार की भौगोलिक विशेषता। अब देखिए मालवा के पठार हमने कल के वीडियो में आपको ये बताया था, ये आप यहाँ पर देख सकते हो। उसके बाद में भारत में विंध्य क्रम के चट्टाने का क्षेत्रीय वितरण, यह आपको यहाँ पर लिखना था। उसके बाद में दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं कि मध्य प्रदेश के सीमेंट उद्योग का यहाँ पर विवरण दीजिए। अब देखिए यहाँ पर भुज के भूकंप 2001 के पर टिप्पणी लिखे। ठीक है, अब हमने कल के वीडियो में विशेष तौर पर फोकस आपको ये किया था कि आप चाहे तो विश्व भूगोल यहाँ पर छोड़ भी सकते हो। तो देखिए यहाँ पर विश्व भूगोल से आपको एक भी क्वेश्चन यहाँ पर देखने को नहीं मिल रहा है, यानी कि हमारा जो लॉजिक है वो सही बैठा है, क्योंकि हमने क्या करा है, पुराने जो पेपर हैं उन्हें अच्छे से एनालिसिस किया है। तो यहाँ पर क्या है, थोड़ा सा हम लॉजिक लगा सकते हैं, यानी कि आपको भी लगाना चाहिए कि किस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं और किस प्रकार के यहाँ पर नहीं आते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर लास्ट वाले क्वेश्चन देख लेते हैं, पंद्रह मार्क का, जिनको तीन सौ शब्दों में आपको यहाँ पर करना था। तो पहला है उत्तर एवं दक्षिण भारत के अपवाह तंत्र की तुलना कीजिए। इसको आपको यहाँ पर तुलना करना था, नदियों वगैरह का नाम लिखना था, उनकी कुछ कुछ विशेषताएं आपको यहाँ पर लिखना था। उसके बाद में जल के विवेकपूर्ण उपयोग की दृष्टि से सिंचाई की नई तकनीक का विवेचन कीजिए। आप ये यहाँ पर ये सिंचाई की जो नई तकनीक है, या आपको देखोगे तो जो हमारी अभी कृषि की जो नवीन तकनीक है, तो अभी हमारे MPPSC 2020 का जो नया सिलेबस है उसमें भी यहाँ पर कृषि की नवीन तकनीक ऐड किया गया है, तो वो इसी से ही संबंधित है, सिंचाई की नवीन तकनीक से ही। ठीक है, अब यहाँ पर नेक्स्ट है कि मध्य प्रदेश में कृषि आधारित उद्योगों का यहाँ पर आपको वर्णन करना था। तो कृषि के हमने यहाँ पर आपको कृषि के जो हैं तो कृषि आधारित उद्योगों का विशेष तौर पर आपको यहाँ पर बताया था। दोस्तों आप यहाँ पर कल का वीडियो एक बार अच्छे से यहाँ पर देख लीजिए, और आज भी आप जो कल जो सेकंड पेपर यहाँ पर होगा तो उसके भी हम यहाँ पर आप कुछ ही देर बाद यहाँ पर आपको एक वीडियो अपलोड कर देंगे, तो उसमें आपको बता देंगे कौन कौन से आईएमपी चीज़ें हैं। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर हम और बात करते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर बात कर लेते हैं कि ये यहाँ पर आपदा प्रबंधन के सिद्धांत का उल्लेख कीजिए और आपदा प्रबंधन में राहत एवं पुनर्वास, राहत एवं पुनर्वास किए जाने वाले उपायों की व्याख्या कीजिए। ठीक है, अब यहाँ पर नेक्स्ट हमारा ये लास्ट वाला है कि मध्य प्रदेश में अनुसूचित जनजातियों का विवरण दीजिए। जनजाति के बारे में बताया था, जो बैगा, भारिया और सहरिया है उनके बारे में बताया था। और सुनामी की उत्पत्ति, देखिए जो हमने ये यहाँ पर आपको ये बताया था, जो केस स्टडी में आपको क्या है कि वो कब आई है, उनके घटना और स्थान क्या है, कारण क्या है, प्रभाव क्या है, सरकारी उपाय क्या है। तो इसी प्रकार से यहाँ पर ये आया है कि भारत में 2004 में आई सुनामी के परिदृश्य एवं प्रभाव का यहाँ पर आपको विवेचन करना है। ठीक है दोस्तों, तो ये इस प्रकार का यहाँ पर ये पेपर आया था, ये आप देख सकते हो। तो जो अब सेकंड जो पेपर है, तो ये सेकंड जो पार्ट है इसे हम थोड़ा सा सिंपल कह सकते हैं, और जो फर्स्ट पार्ट है थोड़ा सा यहाँ पर मॉडरेट उसे यहाँ पर कह सकते हैं। तो इस प्रकार का यहाँ पर ये क्वेश्चन पेपर आया था 2019 में। ठीक है दोस्तों, और आज भी हम जो सेकंड पेपर अब जो होगा, जो पॉलिटिक्स से संबंधित जो पेपर है दोस्तों, तो उसके बारे में और जो स्वास्थ्य स्वास्थ्य एवं शिक्षा प्रणाली से संबंधित है तो उसके बारे में भी यहाँ पर कुछ आईएमपी चीज़ें बताएंगे और बहुत अच्छे तरीके से आज आपको यहाँ पर बताएंगे। तो एक आध घंटे में वो वीडियो हमारा आ जाएगा, तो उसे आप अच्छे से देखिएगा। यानी कि उसमें हम ये नहीं बताएंगे कि कौन से क्वेश्चन आएंगे, हम उसमें आपको ये बताएंगे कि आपको ये ये टॉपिक स्पेशली तौर पर पढ़ के जाना है, तो ये आपको यहाँ पर बताएंगे। और बाकी इस पेपर के एनालिसिस के लिए भी आप कल का वीडियो हमारा देख सकते हो। हमारे जो हिस्ट्री का हमने जो बताया था उसमें से थोड़े से कम क्वेश्चन आए, बाकी जो भूगोल का है, भूगोल का पूरा पोर्शन हमने जो बताया है उसमें से ही आया है। ठीक है, बाकी हम ये नहीं कह रहे कि हमारे उसमें से ही आया है, बाकी आप सभी को पता है, मतलब कि जो तैयारी करते हैं उन्हें सबको पता रहता है कि कहाँ से क्वेश्चन आते हैं। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तो इस प्रकार से यहाँ पर ये क्वेश्चन पेपर आया था।